Hello my dear students, welcome back to my YouTube channel SV Study Classes 9335 पर। सो my dear student, आज के इस video में हम लोग डिस्कस करेंगे class 12 chemistry के बारे में। Class 12 chemistry, class 12 chemistry board exam 2024 के लिए अगर आप लोग इस बार class 12 में हैं और आपको भी board exam 2000 अगर आपको 24 देना है तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को कंप्लीट देखिए, एक एक टॉपिक को, एक एक क्वेश्चंस को ध्यान से समझिए, क्योंकि बच्चों आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 12 chemistry के 30 सबसे महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है हमारे board exam 2024 के लिए, उनको हम डिस्कस करेंगे। और ऐसे क्वेश्चन हैं जो लगभग हर वर्ष हमारे बोर्ड एग्जाम में आते ही हैं, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा important question है। आप एक एक क्वेश्चन को ध्यान से समझ लीजिए और इन सभी क्वेश्चंस को आप board exam 2024 देने से पहले ज़रूर तैयार कर लेना, क्योंकि बच्चों इन्हीं से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। हम बात करेंगे जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शंस होती हैं उनके बारे में भी। तो आइए हम एक एक टॉपिक को बिल्कुल ध्यान से एक एक चीज़ समझ लेते हैं। देखिए बच्चों, पहला टॉपिक है मोलरता। अब देखिए मोलरता जो है हमारे बोर्ड एग्जाम में एक या दो नंबर में कभी-कभी पूछ ली जाती है, लेकिन मोलरता में इंपॉर्टेंट क्या है, इसका जो सूत्र होता है उस पर आपको इसके न्यूमेरिकल मिलेंगे। क्या बच्चों, न्यूमेरिकल हमारे बोर्ड एग्जाम में आते हैं मोलरता को लेकर, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है मोल प्रभाज या फिर मोल अंश के बारे में। मोल प्रभाज को ही मोल अंश कहते हैं। इसके बारे में हमें बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में दो नंबर में ज़्यादातर पूछा जाता है टिप्पणी के रूप में, ठीक है। और इस पर हमें न्यूमेरिकल भी फंसने वाले हैं, तो इन्हीं सभी टॉपिक को आपको पढ़ना है। देखिए नेक्स्ट है, आपको पढ़ लेना है हेनरी का नियम, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों आता है राउल्ट का नियम, आपको वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन सारे नियमों को पढ़ लेना है। नेक्स्ट है बच्चों परासरण दाब। देखिए एक परासरण होता है, परासरण की क्रिया, परासरण की क्रिया। तो देखिए परासरण की क्रिया होती है, ये परासरण की मान लीजिए क्रिया हो रही है इस बर्तन में, अगर इस क्रिया को हमें रोकना है तो इस पर एक दाब लगा देंगे, परासरण दाब जिसे कहेंगे, इस क्रिया को रोक देंगे तो इसे ही परासरण दाब। तो अगर परासरण दाब की अगर हम डिफिनेशन की बात करें तो हम कहेंगे परासरण की क्रिया को रोकने के लिए जो दाब लगाया जाता है उसे ही हम परासरण दाब कहते हैं, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट बच्चों आपको श्यानता के बारे में पढ़ लेना है। देखिए जल्दी जल्दी से सारे क्वेश्चन आप देख लीजिए। आपको हिमांक में अवनमन जो हमारा एक क्वेश्चन है इसको पढ़ के जाना है। आपको इलेक्ट्रोड विभव के बारे में बिल्कुल अच्छे से पढ़ लेना है। आपको मोलर चालकता पढ़ लेनी है, बिल्कुल ध्यान से इन सभी टॉपिक को पढ़ लेना है। बच्चों आपको प्रथम कोटि की अभिक्रिया, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया और शून्य कोटि की अभिक्रियाओं के बारे में बिल्कुल ध्यान से और अच्छे से पढ़ लेना है। नेक्स्ट है आणविकता और कोटि में अंतर, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस पर स्टार और इस पर सभी पर स्टार लगाइए, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों संक्रमण तत्व क्या होते हैं, डी ब्लॉक के तत्वों को हम संक्रमण के तत्व कहते हैं, इनको पढ़ लेना है।
आपको पढ़ना है लेंथेनाइड क्या होता है और एक्टिनाइड क्या होते हैं, इनके लेंथेनाइड और एक्टिनाइड के तत्व भी आपको पढ़ लेना है। आपको बच्चों लिगेंड के बारे में पढ़ लेना, लिगेंड क्या होते हैं, और आपको हाइड्रेट समावयवता, हाइड्राइड समावयवता है, हाइड्रेट समावयवता जो होती है इसको पढ़ लेना। सारे टॉपिक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो ऐसे टॉपिक हैं आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं। तो आइए नेक्स्ट टॉपिक देखिए। टॉपिक है बच्चों संयोजकता आबंध सिद्धांत क्या होता है। यह सिद्धांत आपके बोर्ड एग्जाम में तीन या चार नंबर या फिर दो नंबर में पूछा जा सकता है, तो इसीलिए संयोजकता आबद्ध सिद्धांत जो है इसे बिल्कुल अच्छे से पढ़ लेना। और कभी-कभी ये सिद्धांत पाँच नंबर में भी बच्चों पूछ लिया जाता है, ठीक है। आपको बच्चों पढ़ लेना सेटजफ का नियम, एक से दो नंबर या तीन नंबर में इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पढ़ के ही जाना सेटजफ का नियम। आपको बच्चों chloroform C H C L three एक क्लोरोफार्म होता है, इनको इसको बिल्कुल आसान तरीके से और बेसिक तरीके से आपको पढ़ के जाना है, शुरू से लेकर अंत तक पूरा पढ़ लेना है। अब देखिए प्राथमिक तथा द्वितीयक तथा तृतीयक एल्कोहल, एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री अल्कोहल के बारे में आपको पढ़ के जाना है। आपको ल्यूकास परीक्षण पढ़ लेना क्या होता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है H two S O four के बारे में आपको बिल्कुल इस तरह इसके बनाने की विधि, बनाने की विधि, प्रयोगशाला समीकरण, भौतिक गुण, उपयोग और रासायनिक गुण, सारा कुछ पढ़ के जाना है आपको H two S O four के बारे में, क्लोरोफार्म के बारे में, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट आता है कि फिनॉल, फिनॉल क्या होता है, फिनॉल के बारे में भी सारी चीज़ें पढ़ के जानी जो आपको H two S O four में पढ़नी है, ठीक है। आपको नेक्स्ट हमारा टॉपिक है ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि उभय दंतु समूह क्या होते हैं। उभय दंतु समूह के बारे में आपको पढ़ लेना है। आपको कार्बोहाइड्रेट के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के बारे में जैसे क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट कई प्रकार के होते हैं, तो आपको सारे कार्बोहाइड्रेट को पढ़ के जाना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है बच्चों प्रोटीन हो गया, लवण हो गया और वसा, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको पढ़ के जाना है। और आपको एक क्वेश्चन पढ़ लेना है प्रोटीन की, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना के बारे में, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना कैसी होती है, ठीक है, इसके बारे में भी आपको पढ़ के जाना है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट टॉपिक है आपको deoxyribonucleic acid, ribonucleic acid यानी कि डीएनए और आरएनए के बारे में आपको पढ़ के जाना है, इनके विद डायग्राम के साथ, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है बच्चों आपको एक रिएक्शन पढ़नी है उलमान अभिक्रिया, आपको पढ़नी है हुन्सडीकर अभिक्रिया और आपको पढ़ना है फिटिंग अभिक्रिया। इनसे अतिरिक्त इन रिएक्शन जो गई इनसे अतिरिक्त आपको रिएक्शन, अतिरिक्त रिएक्शन कहाँ से करना है, मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, एक, एक लिंक मिलेगा, उसमें लगभग टेन इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होंगी, टेन लगभग दस सबसे महत्वपूर्ण अभिक्रियाएं होंगी। अभिक्रिया वहां से जाकर आप पढ़ लेना, वहां पर मैंने एक एक अभिक्रिया को बना के समझा रखा है, तो वहां पर जाकर आप अभिक्रियाओं को पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये तीस जो हमारे क्वेश्चन थे, ये तीस क्वेश्चन हैं, इनको आपको हंड्रेड परसेंट तैयार ही कर लेना, क्योंकि इन्हीं से आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, ठीक है बच्चों। तो हम मिलते हैं किसी एक नेक्स्ट वीडियो में किसी एक नए धमाकेदार टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।